सब्सक्राइब आपके वीडियो में में आपके साथ कुछ बीसिक स्किन केर टिप शेयर करने वाली हो फोड़ी एंग ग्लोविंग स्किन सब काफी नहीं है क्योंकि वह सिवार एक्सटरनेली कर सकते हैं इंटरनेली भी आपको बहुत कुछ चाहिए होता है फोड़ी एंग्लोविंग स्किन के लिए आपको एक पौफेक्ट पूटीन फोलो करना पड़ता है एक दिन में वान टाइम में एक मेने में नहीं होता है नहीं करते है जके देशनेरह यह खिर्ल में वालकर चाहिए यह सब फोलो करने से अपको जो में आज की वीडियो में बताने वाली आपको परेगा अपको немे लगेगा बढर अकर आप यह फोलो करते रहेंगे तब आपको एक बहुत अच्छा हैं हineस्यां भ costume नहीं ऑमने जो कि गृष्व करते हो जादा या फिर क्या फॉर्क पड़ता है यह सब करने से यह हैं वैसे ठीके अस्ता पॉइंट ओफ डिफरेंसब आपको नहीं पता हो इस लिए बहुत कुछ आप कर सकते हो क्योंकि बहुत लोगों को बहुत कुछ नहीं पता होते हैं इसके लिए वो रहे ही कर पाते हैं यह जो टिप से बहुत ही एक्सपेंसिव नहीं है बहुत ही बेसिक सा टिप से जो आप जरूर कर सकते हो आपको कोई परिशानी नहीं होगी सिर्फ विल्पावर होना चाहिए कि no I have to do this क्योंकि स्किन जो है ना वो सिर्फ आपको बाहर से गिसने से clean नहीं आपको इंटर्नेली भी बहुत कुछ करना पड़ता है बहुत कुछ चीजों का ख्याल रखना पड़ता है कि जैसे यह करूँ वो करूँ यह ना करूँ वो ना करूँ आज की वीडियो इस सब के बारे में है कि आप अपनी स्किन को कैसे हल्दी एंगलोई रखें नाच्रिली कैसे को मैंटेन रखें तो वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छ लगे और यूस्फुल हो आपको किसी भी धरा प्लिस हिट दालाइक कमेंट में नाउं कमेंट में जरूर बताए कि आपको कैसा लगा and if you are new to my channel seeing my face first time here please subscribe to my channel it is absolutely free and hit the bell icon ताकि जब भी में वीडियो देखें आप सब से पहले नोटिपाइड हो जाए and share with the family and friends because sharing is scaring so let's get started so first two tips है what है hydration hydration बहुत जरूरी है क्यूंकि आपके skin को hydration सिब आउट इंटर्नेली भी hydration चाहिए होता है so drink at least three to four liters of water in a day क्यूंकि आपको इंटर्नेली भी hydration बहुत जादा ज़रूरी है सो यह आपके blood के clean करने में help करता है अगर आपका blood clean है तो आपका दिखना skin automatically हमेशा glowing and cleared है बहुत सारी issues है acne वगरा issue बहुत को जीचों यह सब पानी पीने से ही ठीक हो जाता है solve हो जाता है या फिर आपको यह issues होते ही नहीं है इनके शुरवात में कुछ भी चाय कॉफी या फिर ऐसा कुछ consume मत किजिए biscuits वगरा at least पानी पीजिए at least morning को आप one glass warm water ज़रूर पीजिए यह बहुत ही अच्छा detox करने में भी help करता आपके body को internally बहुत ही ज़्यादा beneficial है आपके health के लिए अगर आपको warm water में problem है at least normal watery पीजिए बर पानी ज़रूर पीजिए अगर आप यह first time कर रहे होगे ना तो आपको थोड़ा सा vomiting जिसा feel होगा और धीर धीर करके आपको habit हो जाएगा और आपको कोई भी issues नहीं होगा सो आज से start कर दीजिए अगर आपने अभी तक यह start नहीं किया आपको बहुत अच्छा लगेगा थोड़ा थोड़ा करके पीजिए quantity थोड़ा थोड़ा करके increase कीजिए day by day जट से एक bottle पानी मत पीजिए आपको vomiting हो जाएगा क्योंकि यह मैंने भी face किया है मुझे हुआ था इसलिए में आपको पहले से वर्ट कर रही हूँ सेगंड पॉइंट है मेंटेइन हेल्थी डायेट आपको मैंटेइन हेल्थी डायेट मतलब यह नहीं कि आपको किसी निट्रिशनिस के पास जाना है या फिर आपको सिफ सलाड वगरा खाना है बिल्कुल भी नहीं सिफ यह अभी ड़किए कि आपके खाने में ओयल वगरा कम हो मसाले वगरा थोड़ा सा कम हो बिंग बेंगॉली गर्ल मुझे पता है कि बैंगॉली दोग बहुत ज़्याधा स्पाइसी खाना खाते में भी खाते हो कभी कभी हमेशा कंजीम नहीं करती हूँ बड इस से आपका हैल क्योंकि अगर अगर इतना जादा मस्टर्ड ओयल से कुकिंग वाला फूट खाएंगे इतना जादा मसाले स्पाइसेज ग्रिंजिली पेस्ट यह सब जादा खाएंगे तो आपको इशू होगा लाइट खाने क्या कोशिश किजिए बहुत ही आपके हेल्थ के लिए अच्छा ह कुछ जादा खाये अपको उसने कुछ इसमें पानी पीजे उसके बदले जादा पानी पीजे और ट्राइक कीजिए लाइट खाना खाने के लिए क्योंकि है कि हल्दी डायेट बहुत ही जादा इंपोर्टन थे आपके स्किन के लिए आप दिखना जब भी आपको ज्यादा पास्ट खाएंगे कुछ स्पाइसी फूट खाएंगे या सिफ कुछ ओईली ज्यादा फूट खाएंगे आपको उसने कुछ इशू होगा यापके फेस में मुझे तो हिंपल्स हो जाते अगर मैं ज्यादा ओईली खाना खाती हूं कभी कबर में आप ट्राइ कीजिए लाइ इसलपीट कैमिकल फ्री हो वह ऐट लिस्ट की मार्केट में बहुत जादा प्रोडक्स में लेंड़ी जो अगया मंभी हमेशा धियूना घ्लाट फी ट्राइव करती थि थी नहीं किлять मुझे कुछ चीज सूट नहीं करता है जो की रॉंग कंसेप्ट था और प्लस उतना प्राइम में आपको क्या सही कॉंसेप्ट आ जाएगा तो आप जरूर ट्राइ किजिए क्या प्रेमिन साल्फिट केमिकली फ्री प्रोड़क्ट यूज किजिए और अभी तो बहुत सारे व प्रोड़क्ट चुझ करना बहुत जादा इंपोर्टेंट इसके लिए आपको अपना स्किन टाइप पता होना चाहिए अगर आप और आप कोई नॉर्मल तु ड्राइब रेंज वाला प्रोड़क्ट यूज करेंगे तब आपको क्या होगा आपको और भी ज्यादा कि आपका स्किन टाइप क्या है तो यह चीज आप अपने ध्यान रखें कि गलत वगरा चीज खरी देंगे तो आपको गलत वगरा रियक्शन अबफिर आप सोचेंगी वह प्रोड़क्ट अचा नहीं वह ब्रैंड अचा नहीं या फिर आपका स्किन सूटीबल नहीं किसी च करो वो करो आपको पास टाइम नहीं है okay that's it क्योंकि मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स है जो सुचते मैं यह नहीं कर सकता हूँ में वह नहीं कर सकता हूँ मुझे सिंपल स्किन के रूटीन क्या है सी टीम क्लिंजिंग टोनिंग और मॉस्टराइजिंग वह तो आपको फोलो करना ह आपका लाइफ जितना भी बीजी हो जितना भी बीजी हो यह बहुत सिंपल रूटीन है और मैंने यह वीडियो अप्लोड भी किया था सी टीम का सब वह चेक आउट कर सकते है जाके लेकिन आप ज़रूर फोलो कीजिए वह रूटीन अटलिस वह तो करना ही है वह बहुत ही क्लिंजिंग कर लेजिए फेस वाश कर लेजिए टोनल लगा लेजिए कोई भी आपका फेवरेट मॉस्टेर लगेजिए यह तो आपका लाइफ जितना भी बीजी हो कुछ भी हो आप एटलिस यह फोलो किजिए प्लस जब भी आप बाहर से आते है ना घर पे इतना पॉल्य चुक्ति पहले बाहर गे थी में इतना ताइट थी इतना अधा ताइट कि मैं सिफ पानी से मूद रोके सो गए अड़ मुझे पमपल सो जब ऑख बहुत होगी इतना जानने के बाद भी मैंने तो लेजिनेस ओविएसली मुझे भी लेजिनेस होता है मैं यह नहीं कहूंगी कि मैं हमचे एक्टिव रहती हूँ मुझे भी लेजिनेस होता है कभी गभी जिसके लिए जान बूच के गलती करती हूँ आप ना करें ये सब गलती आप ध्यान में रखे कि जब भार साइए अप तक फेस फेस वार से वश किजिए बहूं सक डिंजीव ये जरूर किजिए अगर नहीं होता है आप एक बड़ भी कीजिएंग precाण चैजिव यूरा कीजिए रिताल सुच tv कीजिए सोचें सो बार आप यह पर जारे होना तो अटलिस्ट आपका जो फेशिल टायल है आप वो जरूर कैरी कीजिए वो किसी के साथ कभी भी शेर मत कीजिए क्योंकि सब का skin type अलग है और बहुत unhygienic लगता है कोई और एक से मूँ पोच रहा है आप भी उसी से आपका face wipe कर रहे हो it's not good at all अगर आप facial tile नहीं carry कर सकते हो भूल चाते हो तो आप अपना बैग में हमेशाँ tissue paper जरूर carry के जिए क्योंकि वो आपको help करेगा आपको sweat हो रहा है तो आप उससे भी थोड़ा wipe out कर सकते हो that's it लेकिन अपका चीज कभी भी किसी के साथ share मत कीजिए specially आपका facial tile यह आपका personal है किसी के भी साथ mom, dad, brother, sister अगर husband है, बच्चे है आपका तब भी किसी के साथ share मत कीजिए यह हमेशा personal होना चाहिए for a healthy skin यह बात आप दरूर ध्यान में रखिए आपका facial tile हमेशा 2-3 days में wash कीजिए चाहे वो जितना भी clean लगे इसको wash कीजिए 7th and the most most important point जो बहुत लोग जान बूच की skip करते हैं और लोग अंजाने में skip करते हैं never forget to wear your sunscreen sunscreen बहुत important है चाहे आप घड़ पे हो, चाहे आप भार पे वे हो sunscreen ज़रूर एपलाई कीजिए बहुत लोग यह सोसे के घड़ पे है भार तो हम निकलते नहीं है तो क्या फाइदा घड़ में sunscreen पर घड़ पे ज़रूर sunscreen लगाए at least आप SPF 50 प्लस sunscreen ज़रूर यूज़ के जी आपके skin के लिए आप यह मत सूचे कि summer time पे sunscreen यूज़ करेंगे तो guys summer हो या winter sun हमेशा होता है आपके health पे तो क्या फाइदा sunscreen लगाने का क्या ज़रूरत है यह नहीं होता है 12 months sunscreen ज़रूर लगाए and क्योंकि यह आपको skin damages में बहुत ज़्यादा prevent करता है damage की sunken rays बहुत ही ज़्यादा खड़ाब है और आपके skin में बहुत ही harshly damage होता है क्योंकि बहुत सरे skin में dark patches पर जाते है time to time एक दिन पर नहीं होता है जैसे एक दिन में आपका skin prevent नहीं हो सकता है वेसे एक दिन में damage आपको शो नहीं होगा दीरे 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 करके वो चीज आपको visible होगा so sunscreen ज़रूर लगाए never skip PTR कभी miss मिस मत कीजिए घर पे भी लगाई है भार जाने के time पूर डेफिनेटी लगाई at least SPF 50 plus यह आप कोई भी ले सकते है मैं Biotika यूज़ करती हूँ आप भी यूज़ कर सकते है Biotika बहुत ही mattifying वाला sunscreen है कोई oily oily चिपचिपा वाला sunscreen नहीं क्योंकि मुझे जादा dry skin वाली हूँ पर फिर भी जादा oily oily चीज़ पसंद नहीं है बहुत ही जादा sweat निकलता है बट वह बहुत ही अच्छा है आप ट्राइ कर सकते है Biotika sunscreen SPF 50 plus मैं 50 plus से प्रेफर करती हूँ क्योंकि जादा time तक चलता है अगर अब 30 plus लगाएंगे SPF 30 plus लगाएंगे तो आपको 1-2 hour में फिर से अपलाई करना पड़ता है So at least SPF 50 plus ज़रूर लगाए So that's all in this video मैंने आपके साथ 7 tips शेयर किया है वोड़े healthy and glowing skin I hope आपको समझ में आ गया होगा कि skin को क्या-क्या ज़रूरत है बहुत ही छोटी छोटी बेसिक चीज है जो आपको धियार रखना है फोलो करना है वोड़े healthy and glowing skin यह आपको एक दिन में नहीं वन विक में नहीं वन मन्त में नहीं आपको time जाते जाते हैं आपको result मिलेगा प्लस आपको stop नहीं करना है प्लस फ्लाइक बटन कमें दाउल न्यू लिटो मैं चैनल शविक्राइब देड़ बीडिवा इकन जब देड़े लें की आप सबसे पहले नोटिफाइड होजाए यह छीर विपीशेए जरी जिएह एग खर्बाइब यहीं